हाय, मेरा नाम है एरिक और मैं Erina Film Institute से बात कर रहा हूँ। कुछ दिन पहले हमने Instagram के ऊपर एक पोल रन किया था जिसमें हमने नेक्स्ट वीडियो टॉपिक के बारे में आपसे पूछा था। तो सबसे ज्यादा वोटिंग जो हमें देखने को मिली है वो CST के ऊपर मिली है। इस वीडियो में मैं आपको CST बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूंगा। अगर आपका वीडियो देखने के बाद भी कोई डाउट रह जाता है तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं उसका रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। CST का मतलब होता है color space transform. कुछ लोग इसे DCT भी बोलते हैं, davinci color transform. हमने अपनी टाइमलाइन में मल्टीपल कैमरा क्लिप्स को यूज किया है। कुछ क्लिप सोनी कैमरा से है, कुछ क्लिप रेड कैमरा की है, कुछ एरी कैमरा की है। तो हमने किस कैमरा का यूज किया है ये इंफॉर्मेशन हमें DaVinci Resolve को देनी पड़ती है। अभी यहाँ नीचे मैं गियर के आइकन के ऊपर क्लिक करता हूं तो हमारी प्रोजेक्ट सेटिंग ओपन हो जाएगी। आपको color management में जाना है। अगर मैं प्रोजेक्ट सेटिंग में जाकर इसको ये इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि ये सोनी कैमरा से वीडियो को शूट किया हुआ है और आउटपुट हमें रेक सेवन नाइन पे रखनी है, तो ये क्या करेगा, हमारी पूरी टाइमलाइन को ऐसा समझेगा कि ये सारी सोनी की क्लिप्स हैं। अब यहाँ हमारे केस में तो हमने तीन कैमरास को यूज किया है, तो जब भी हम मास्टर सेटिंग का यूज करते हैं तो ये पूरी टाइमलाइन के ऊपर इफेक्ट करता है। तो यहाँ पे काम शुरू होता है CST का। CST एक प्लगइन की तरह है। DaVinci Resolve में जो ओपन एफएक्स का टैब है, it's like a plugin. जैसे आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज करते हो, प्रीमियर, फाइनल कट प्रो, उसमें जो इफेक्ट्स का टैब होता है वैसे ही यहाँ पे ओपन एफएक्स है। यहाँ पे मैं टाइप करता हूं color space transform, तो CST हमारा क्लिप और नोड लेवल के ऊपर काम करता है। अगर हम कोई भी चेंज करेंगे तो हमारी पूरी टाइमलाइन के ऊपर इफेक्ट नहीं करेगा। अब CST plugin को हमने ड्रैग कर दिया। इस क्लिप को सोनी कैमरा से शूट किया हुआ है और ये क्लिप S log three के ऊपर शूट हुई हुई है। अभी हमारे पास ये इंफॉर्मेशन है, तो अभी हमने color space transformation में ये इंफॉर्मेशन को फीड करना है। तो हमारी जो अभी क्लिप है वो सोनी एस लॉग थ्री की है, तो हम यहाँ पे एस प्रेस करते हैं और नीचे जाके हम सोनी एस गामेट थ्री को चूज करते हैं। input में हम दोबारा से सोनी एस लॉग थ्री को चूज करते हैं। तो आपको यहाँ पे आउटपुट सेलेक्ट करनी पड़ेगी। जो भी आप काम करते हो ऑलमोस्ट रेक सेवन नाइन के ऊपर जाता है। अगर आपको ये नहीं पता रेक सेवन नाइन होता क्या है, लॉग क्या होता है, रॉ क्या होता है, तो हमें कमेंट कर दीजिए, हम उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। एक क्लास में ये सारे टॉपिक्स को समझ पाना पॉसिबल नहीं होता, इसीलिए हमने फोर मंथ का कोर्स डिजाइन किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको ये सारी चीजों की डिटेल इंफॉर्मेशन मिलने वाली है प्रैक्टिकली। अभी हम आउटपुट को सिलेक्ट करते हैं आर प्रेस करके रेक सेवन नाइन के ऊपर, और आउटपुट गामा भी हम आर प्रेस करके रेक सेवन नाइन कर देते हैं। इंस्टेंटली आपकी क्लिप जो है रेक सेवन नाइन में कन्वर्ट हो गई। सोनी के कैमरा की क्लिप थी, वो लॉग इमेज थी, आपने उसको रेक सेवन नाइन में कन्वर्ट कर दिया। वो एक color space को दूसरे color space में ट्रांसफॉर्म कर देता है, सिर्फ इतना काम होता है। अज्यूम कीजिए जो आप प्राइमरीज का यूज करेंगे एक्सपोजर राइट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए, वो सारी चीजें आपने कुछ ही सेकंड्स में अचीव कर ली। तो आपका जो स्टार्टिंग पॉइंट था वो CST ने आपको बना के दे दिया। अभी भी आप नोटिस करोगे आपकी हाईलाइट ओवर एक्सपोज्ड है, उसके लिए आपको टोन मैपिंग के ऊपर डबल क्लिक करना होगा।
यहाँ पे आपको ल्यूमिनेंस मैपिंग को सिलेक्ट करना होगा। ल्यूमिनेंस का मतलब होता है ब्राइटनेस और डार्कनेस। जो ल्यूमिनेंस हमारे स्कोप से बाहर होती है उसको ये मैप करके हमारे स्कोप्स के अंडर कर देता है। ये इतना काम होता है। उसके बाद हम नीचे जाएंगे, जैसे हमने ल्यूमिनेंस मैपिंग किया है वैसे ही हम सैचुरेशन मैपिंग कर देते हैं। जो भी हमारी सैचुरेशन आउट ऑफ कंट्रोल होगी उसको ये मैप करके कंट्रोल कर लेगा। जैसे ही हम ये सेटिंग करते हैं बिफोर एंड आफ्टर आपके सामने है, तो ये आपने क्लिप लेवल के ऊपर सेटिंग की है। अगर आप यही सेटिंग को यहाँ प्रोजेक्ट सेटिंग में जाकर करते तो आपकी टाइमलाइन की जितनी भी क्लिप्स थी उसको वो सोनी में कन्वर्ट कर देता। तो यहाँ पे CST ऐसे काम करता है। अभी हम सेकंड एग्जांपल भी ले लेते हैं। जैसे ये क्लिप रेड की है तो हम यहाँ पे भी CST अप्लाई करते हैं। तो input में मैं आर प्रेस करूंगा और यहाँ पे हम नीचे जाएंगे और यहाँ पे चूज करेंगे red white gamut RGB। Input gamma में मैं दोबारा आर प्रेस करूंगा और यहाँ पे हम चूज करेंगे रेड लॉग 3G10। जैसे ही मैं ये करूंगा उसके बाद आपको आउटपुट सेलेक्ट करनी है आर प्रेस करके रेक सेवन नाइन और यहाँ पे भी रेक सेवन नाइन। जैसे ही आपने कर लिया, अभी आप नोटिस करोगे हाईलाइट आपकी ओवर एक्सपोज्ड है। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करके ल्यूमिनेंस मैप करूंगा आपकी जो हाईलाइट्स है वो कंट्रोल हो जाएंगी। और CST हो या लट हो, आपको हमेशा एंड के ऊपर अप्लाई करना चाहिए। जब आप इतने बड़े color space को रेक सेवन नाइन में कन्वर्ट करते हो तो ज्यादा हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं रहती, तो हमें वो पहले ही रिकवर करनी होती है। तो हमेशा आप CST या लट का यूज कर रहे हो, हमेशा एंड के ऊपर यूज करो। तो अभी हम एक कैमरा के ऊपर और देख लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास क्लिप है एरी की, इसके ऊपर भी मैं CST अप्लाई करता हूँ। तो हमारी ये क्लिप ARRI Alexa के ऊपर शूट हुई हुई है, तो मैं यहाँ पे input में ARRI Alexa सिलेक्ट करता हूँ और input गामा में एरी लॉग सी। आउटपुट हम दोबारा से रेक सेवन नाइन देते हैं। यहाँ पे हम ल्यूमिनेंस मैपिंग करते हैं बिफोर एंड आफ्टर। तो इस तरीके से CST काम करता है, आपके एक color space को दूसरे color space में चेंज कर देता है। हमेशा प्रोजेक्ट की जो शुरुआत है वो CST लगाने के बाद शुरू करें, इससे रिजल्ट काफी अच्छा हो जाएगा आपका और आपका काफी टाइम भी बचेगा। वीडियो में CST समझ आया या नहीं आया कमेंट करके हमें जरूर बताना, और नेक्स्ट वीडियो टॉपिक क्या होना चाहिए उसके बारे में भी आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपको लेनी है वीडियो एडिटिंग और color grading की एडवांस ट्रेनिंग तो वेट किस बात की है, नीचे लिखे नंबर पे कॉल करें या आज ही विजिट करें www.arenafilminstitute.com। मैं आपको मिलता हूं आपकी ट्रेनिंग की पहली क्लास में।